नवस्कार स्वागत है आपका मुनाफ़े की मंडी में जहां आपको कमोडिटी मार्केट की खबरों के साथ वेतरीन ट्रेनिंग कॉल्स लेकर आते हैं साथी मौनसून का अब बेट और ग्राउंड से आपके लिए जिस तरह से एगरी की तस्वीर बदल रही है वो भी आपको ह सभी महिमानों का स्वागत है साथी डियेसपई साहब है आईमडी से और अजय जैन साहब है स्वयविन करोवारी MP से अब सभी महिमानों का बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले डियेसपई साहब से बात कर लेता और मौनसून की चाल एक बार समझते कि किस तरह की दिनों में शुरुवाती 15 दिनों में सितंबर में किस तरह की बारिश की उमीद है अधिया एक्चुली इवन फॉरकास्ट सेप्टमबर का भी बहुत अच्छी बताई आपने So next 15 days का फॉरकास्ट ऐसे है कि अभी next third और fourth में एक low pressure system फॉर्म होने की उमीद है North Bay और Bengal में इसकी वाज़स से जो middle of September में rainfall activity, peninsula और Central India में बढ़ने की उमीद है At the same time जो नौर्थ इश में बारिश हो रही है इस्ट और नौर्थ इश में ये continue होगा तो overall हमें लगता है कि except तोड़ा जो नौर्थ वेस्टन रीजिन में महाराष्ट्रा जो करनाटका इंजिरेर करनाटका और सम पार्टस ऑप केरला चोड़के most of the other region जो eastern part of the country आता है ये सभी जग़े में normal to above normal बारिश यानि सामानी या सामानी से ज़्यादा बारिश होने की उमीद है major agri के belt है राज्थान गुजरात MP महाराष्ट्रा इन राज्यों को लेकर क्या लग रहा है क्योंकि कई सारे ऐसी फसले हैं जो अगस्त में बारिश नहीं होने की वज़े से खराब होने की स्थिती में है और नुक्सान 50% कई फसलों को लेकर जताया जा रहा है कि इस तरह की बारिश होगी सितंबर में सर तेके बारिश तो मिलेगी जरूर मिलेगी फ्यू स्पेल्स ऑफ रेइन फॉल बारिश मिलेगी एक दो तिन स्पेल का लेकिन ऑवराल जैसे हमने जो फोरकास देया है वो सामाने से कम होगा लेकिन इधर-उदर थोड़ी बारिश होते रहेगी पर्टिकलर्ली विडिल अफ सेप्टमबर जैसे मैंने बताया, माराष्ट्रा में भी जो पर्टिकलर्ली विदर माराटवाडा और कॉस्टल एरिया में सभी बारिश होने की संभावना है, कुजरात में भी मिलेगा, मद्यप्रदेश में भी, जब ये सिस्टम, लोग प्रशर सिस्टम होगा सेंडरल इंडिया में, मद्यप्रदेश में भी बारिश मिलेगा, इसके साथ साथ ये ओ एक्टिविटी शुरू होने से पहले थोड़ा तंडर स्टम एक्टिविटी भी हो सकता है, पर्टिकलर्ली मराटवाडा, विदर्भा, इस्ट मद्यप्रदेश, चतिस चले आप MP की बात कर रहते हैं, हमारे साथ MP से अजय जैन साहब हैं, कारवारी हैं, तमाम तरह के ग्रेंस के, स्वैबिन को लेकर अजय जी आपने एक फुटेज वेजा था, वो स्क्रीन पर मैं फुटेज भी आपको दिखाना चाहरा हूं, कि फसलों की इस्तिती अब धीरे अब तक तो उतनी खराब नहीं हुई है, लेकिन आगे अगर यहां से बारिश नहीं होती है, तो फसलों की इस्तिती काफी खराब हो सकती है, वो स्क्रीन के एक वार फुटेज आप बेख लीजिए, कि क्या इस्तिती MP में फसलों को लेकर है, स्वैबिन के सासथ मां की फसलो को लेकर किस तरह से पानी की सख्स जरूरत है, यह फुटेज के जरीए आपको पता लग जाएगा, अजय जैन साहब, क्या इस्तिती आप ग्राउंड पर है, क्या जो स्क्रीन पर जो दिख रही है, क्या अभी पानी अगर अगले एक हपते तक कम बारिश होती है, तो क्या हो की फसलों को काफी नुकसान होने लगा है, पानी की कमी से जमीन में दरारे भी पड़ रही है, और आज से 15 दिन पहले जो हम कलपना कर रहे थे, फसलों के इल्ड की, उससे आज फसलों में काफी अंतर नजर आ रहा है, और फसलों में नुकसान आज से 15 दिन पहले की सिती को नजर रखते हुए आने वाले अगर 57 दिनों में बरसात नहीं होती है तो फिर निश्चित तोर पे सोया बीन की फसल को हम डे बाई डे नुकसान की श्रेणी में गिनने लगेंगे सामगे पांसा दिनों तो कितना नुकसान को परसेंटेज आप बता सकते हैं कितने फसल को कितना नुकसान है आज की तारिक में तुम्हें जो आपको बता रहा हूं 15 दिन पहले जो हमको इल्ड लग रहा था काफी अच्छा हम पर हेक्टेर 1400-1450 तक हम समझ के चल रहे थे आज अब हमको ऐसा लग रहा है कि ये इल्ड 1200-1250 के आसपास तक सिमटना चाहिए क्योंकि अभी पॉर्ट फिलिंग स्टेच चल रहा है सोया बिन में अधिकतर जगहों पर सोया बिन में अभी फलियों में दाना लगने की स्थिति है और अगर अभी पानी नहीं मिलता है तो दाने के सिकुडने की या छोटा रहने की पूरी आशंका है क्वालिटी से लेकर क्वांटिटी तक तमाम ऐसी चीजे हैं जो अगर अगले एक हपते तक बारिश नहीं होती तो वो देखना पड़ सकता है विरेन वकिल जी आप गुजरात को लेकर इस्थिति बताई वहाँ पर किस तरह की इस्थिति है फसलों की यहां ग्राउंड नाट भी थोड़ा स्ट्रेस में है कोटन की स्थिति वैसे काफी अच्छी है अगले दो सब्ता में यहां भी पानी की जरूरत है और यह साल जीरा का जो पराइस काफी उंचा है नॉर्मल के हिसाब से तो यह देखते हो यह साल लग रहा है कि आगे जाके डिसेंबर के आसपास कॉटन की फर्धर की फिसंद शायद किसान नहीं लेगा और वहां कॉटन फर्धर का रिप्लेश्मेंट जीरा से या दूसरे कॉंपिटिंग क्रॉप से होगा एस्पेशले हमारे आज और नौर्थ गुजरात का बेल्ट है जहां मुफली, केस्टर, ग की सर्पलस जिस तरके सर्पलस जुलाई तक देख रहे थे, वो पूरी तरह से खत्म हो रही है, चाहे वो गुजरात हो, राजस्तान हो, वहां पर बहानक इस्तिती खराब होती जा रही है, शुक्रिया आजा जहन साहब आपने वक्त निकाला हमारे लिए, और फसलों की इस् तरुन सासंगी जी भी है, तरुन जी क्या लग रहा है आपको, कीमते किस तरफ आप जाएंगी, आपने देखा फसलों की स्थिती, मौसम विभाग को भी आपने सुना, सामाने की बात कर रहे हैं, लेकिन अगस्त पूरी तरह से 122 साल में सबसे कम बारिश हुई है, सितंबर में भी शुरुआती हफते में उस तरह की बारिश के रिवाइबल की संभाबना है नहीं, क्या लग रहा है, किस तरफ आप दाम जाने वाले हैं, कि दुबारा फिर से महंगाई री एक्सलेरेट हो सकता है, उपर की तरफ जा सकती है, महंगाई क्या? ठ्सक्राइब कर दिए वाग जी तरह है, क्या सकती है, और या रच्प दूर्श के बात करेंगाई नहीं अने वाला है, जो कि आलड़ी हम देख रहे हैं, अलनी लो का इंपक्त आते हुए, simultaneously soil का moisture काफी बढ़ा हुआ है और हम कहीं न कहीं लगता है कि अब crop concern बढ़ते जा रहा है especially अगर हम pulses की बात करें, soybean की बात करें, cotton की बात करें अगर September अच्छा होता है, अच्छा हम तब कहेंगे जब September 22% higher rainfall होगा compared to LPA, then only we can say exactly September में monsoon revival हुआ और उसका positive impact पड़ेगा yield पर और production पर, but that is not going to happen तो certainly stress रहेगा खरीफ crop के उपर, already हमने देखे है कि pulses के price skyrocketing हो चुके है अगर हम soybean की बात करें, अपने low से 200 और पर चड़ चुका है simultaneously other crop पर भी तीरे-दीरे concern दिखने लगेगा जैसे जैसे हम moving forward September मन्त में जाएंगे और अगर rainfall में improvement नहीं होता है तो चलिए अब एक एक commodity की बात कर लेते हैं सबसे पहले गवार की बात कर लेते हैं गवार सीड और गवार गम आज तेजी दिख रही है फसल को काफी नुक्सान किया शंका है राजस्थान में बिरेन जी क्या करना चाहिए गवार सीड गवार गम में अब यहां sentiment थोड़ा overly bullish जैसा लग रहा है क्योंकि कुछ-कुछ फरकास्ट गवार 30 लाग बोरी 35 लाग बोरी ऐसे भी आ रहे है जो मुझे थोड़ा एक्स्टिंट साल वग रहा है इसको प्रावले ट्रेट गोलिंगे मैं वैसे शॉर्ट साइड प्रिफर नहीं करूंगा बट इस लेवल से तेजी को चेज नहीं करना है मेरे सब से बाया डिप्स और दोनों साइड के मोके मिलते रहेंगे तरुन जी चलिए वक्त हो गया थे नॉन आग्डि मार्केट की गोल्ड और सिल्वर आज नॉन फार्म पेरोल डेटा से पहले काफी सुष्ट नजर आ रहा है अभुपेज जी क्या हो रहा है गोल्ड सिल्वर में किस तरह की कॉल बन रही है आज जी नमस्कार सर गोल्ड की बात करेंगे तो गोल्ड मुझे एक डायरे के ट्रेंज में रेंज में ट्रेंड होते हुए समझ आता है और नीचे में 69,250 का गोल्ड मुझे बंदा समझ नहीं आता है मुझे समझ आता है कि 60,310 के आसपास गोल्ड में खरीदारी करनी चाहिए और वहाँ स्टॉप लॉस 180 रुपे का मैंटेन रखना चाहिए अपसाइज में होते है बाजार 6450 और 570 के लग्से दिखाई देंगे वहीं सिल्वर की बात करें तो सिल्वर का बाजार आज मुझे गोल्ड की तुलना में अधिक अच्छा लगता है कंपेरिजन करने पर और सिल्वर में मुझे टार्गेट 76150 और 76350 पर समझ आती है आमी जी आपकी कॉल क्या है गोल्ड सिल्वर पर जी नमस्कार विशमान जी देखे मैं भी तेजी के साथ चलना प्रिफर करूँगा मेरा मानना है कि गोल्ड में 69000 के करीब अच्छे सपोर्ट्स है नॉनफार्म पेरोल डेटा जरूर है और हमने पिछले तीनिया चार जो एकनॉमी रिलेटेड डेटा थे कहीना कई उमीद से कम आते हुए देखे हैं US एकनॉमी के लिए नॉनफार्म पेरोल भी अगर इन लाइन भी आता है तो गोल्ड और सिल्वर को अट लीस्ट एक शॉर्ट टर्म बूस्ट मिल सकता है निश्ले स्थरों से मैं गोल्ड में 59200 के करीब अब प्रिफर करूँगा बाइंग तोड़ा डीपर स्टॉप लास 59000 का होगा और साथी टार्गेट भी जो होगा 59600 का होगा सिमिलरली चांदी की बात करूँ तो 75500 की करीब मेरा मानना है कि मिजट सपोर्ट एरिया है तो उसके करीब बाइंग की जा सकती है शॉट टर्ब टार्गेट 76400 होगा और इस टेट के लिए 75000 के नीचे के स्टॉप काफिती रहेंगे अब कच्चे तेल की बात कर लेते 1% टूपर है बिरेन सर क्या व्यू है कच्चे तेल को लेकर यहां से तेजी और बढ़ेगी क्या खल भी हमने देखा दो डॉलर नाम बढ़ गए थे आज भी तेजी है क्या यह तेजी और चलेगी थोड़ा अबसेट है इसमें इसमें इस्पेशली मेना सेक्टर जो मिडल इस नौर्थ अफरिका जिसको केते वहां थोड़ा स्ट्रेस आया जाइना में भी थोड़ी रिकोरी दिख रही है क्योंकि वहां मंदी की बहुत बाते हो गई मेंस मेकरो डिटा इतना सा बुलिश है खराब है अब ऐसा लग रहा है कि कोई नई डावसेट के लिए कोई नई मंदी का कराण चाहिए तब खिलाल रिली फरेली जिसको कहेंगे वह दिख रहा है ब्रेंट शाहिद 92 तक जाना चाहिए इंडियन टम्स में हम 7000-7200 तक प्राइस शाहिद देखेंगे 7200 तक भी MCX पर भाऊ जा सकता है ब्रेंट ख्रूड 92 डॉलर के भी उपर जा सकता है भुपेश जी आप क्या सला दे रहे है कच्छे तेल में कच्छे तेल का चार्ट का इस्टक्सर काकू पोजेटेब बना हुआ है 6,850 के उपर जब तक प्रूड ओल ट्रेड कर रहा है जेंटर डे में तब तक इसमें किसी प्रगार की नेगेटिविटी के बारे में नहीं सोचना चाहिए जहां भी buy on dips का market मिलता है buy on dips में के 6,900-6,800 नपए के आसपा जहां भी मिलता है वहां खरीदारी करनी चाहिए 6,850 के नीचे का stop loss रखना चाहिए 6,990 और 7,030 तक के लक्ष उपर के रखे जा सकती है आमे जी आपकी call कच्छे तेल पर जी मैं भी तेजी करना prefer करूंगा जो अपकी तरफ से कटोती extend करने की बात हो रही है कहीं न कहीं supply एक तरह से balance करने की कोशिश कर रहे हैं और price को उपर रखने की कोशिश हो रही अपकी की तरफ से इसके चलते हमने कच्छे तेल में कल भी उचालाते वे देखा है और आज भी लगता है कि यह जो rally है extend हो सकती है short term basis 680 के करीब मैं buying prefer करूंगा 6800 के stop loss के साथ upside में immediate target 7020 लेकिन अगर positional बात करे तो मैं अभी सहमत हों की 7200 तक prices rally हो सकती है natural gas आज 1% की नर्मी दिख रही है अच्छी तेजी आ गई है दो तीन दिरों में 230 के आसपास अभी भी है विरेंसर क्या सलाह देंगे natural gas के traders को hurricane season काफी active है यह साल अमरिका में और we are in the middle of hurricane season थोड़ा risk premium इसमें और वे बढ़ना चाहिए तो tentatively range में इसकी 210-250 की मान के चलता हो नहीं atom में सितंबर contact का चले base metals की चाल देख लेते हैं कि आज काफी अच्छी चमक दिख रही है base metals में aluminum 204 के आज पास करीब करीब 1% उपर है zinc में आदे से एक परसंट की तेजी दिख रही है copper में पॉना परसंट की तेजी है lead भी मजबूत है बिरेन सर क्या पसंदा रहा है metal में आज metal सभी पसंदा रही है बहुत टाइम के बाद इसमें थोड़ा turnaround मुझे दिख रहा है but especially मैं aluminum being के distance metal उसमें ज्यादा prefer करूँगा positionally काफी अच्छा इसमें risk on risk of के सबसे दिख रहा है भुपेज जी आपकी call क्या है base metals में जी आज की बात करें तो आज मुझे copper बहुत अच्छा लगता है copper 740 का दाम है अभी current copper भी ले सकते है 736 का stop loss लगा कर और positionally मैं aluminum के साथ जाना चाहूँगा मुझे उम्मीद है के 201 में जहां भी मिलता है या current वाउ में लेकर 199 का stop loss maintain रखना चाहिए 207211 के तार्फेट की लिए copper और aluminum आपको क्या पसंद है अमेज जी मैं copper के साथ जाना प्रिफर करूँगा I think one of the best picks base metals में फिलाल copper दिखाई दे रहा है short term basis 744 से 45 के लक्ष होंगे 736 से 37 के करीब buying की entry में प्रिफर करूँगा बढ़ यह जो rally हो सकता है यह short term basis 750 तक भी 2-3 दिनों के लिहाज से extend हो जाए तो copper topic रहे है अमी जी natural gas में कोई call है क्या आपके पास जी natural gas में मैं buying prefer करना चाहूँगा हाला कि overall जैसे बिरेंज जी ने बताया कि एक दाइरे में रहेगा मेरा भी यही मानना है लेकिन short term क्योंकि हम उस दाइरे के निश्टर स्थोर के चोर के ज्यादा करीब हैं तो 225-224 इस एरिया में मैं buying prefer करूँगा इमिजेट टार्गेट कल के जो हाइस से 234-235 के आसपास वो रहेंगे लेकिन हो सकता है यह जो rally है वो 240 तक भी एक्षेंड हो जाए तीन से चार दिनों के लिए आसे 234 के टार्गेट के लिए खरीदने की सल्ला में अब धेदरे खरिदारी बर रही है जीरा वायदा डेर परसेंट ऊपर 55,665 पर धनिया में भी ठीक ठक तेजी है तरुन जी मसालों में क्या हो रहा है ग्राउंड से क्या रिपोर्ट है मसालों की अफ्टर डीसेंट रहली हमने रीसेंटली प्रॉफिट बुकिंग आते हुए देखा था बट इस्टिल जो फंडामेंटल से डेट इस नॉट चेंज़ इस्टिल हमारे को अमालम है कि जी राव नेक्स्टियर यह आएगा सप्लाई टाइटनेस अल्यडी इस देखा बट प्रॉफिट बॉकिंग आया बट इस्टिल हमको ऐसा लगता है कि प्राइज वूड रिमेन ओन फंट राविघर साथ अगर मैं बात करता हूं टर्मरी का दिर इस अ क्रॉफ कंसर रैन्फॉल जिस तरीके से कम हो रही है कही ना कहीं वो क्रॉफ पर स्ट्रेस लेकर आएगा दो आट से नौ महीने का क्रॉफ है आएगा अर्वल रभी के साथ ह है और अल्रेडी हमने देखा है कि प्राइज डवल हुए है इसले कपल अफ मंस के अंदर तो इट विल रिमेन ऑन हाईर साइट लाइक जीरा अगर मैं बात करना हूं कोरियंडर का आइटिंग इसके अंदर भी रहली आने चाहिए लास्ट यर करीवन ग्यारे बारह अजार क अबाव था बॉटम आउट अल्यडी हो चुका है और इट शुड रिमेन फॉर्म इसपाइस कॉंप्लेक्स जहां से पॉजिटिव भी दिख रहा है बुपेश जी आपकी कॉल क्या है इंट्राडे के हिसाब से अगर किसी को ट्रेड करना है मसालों में तो जी मुझे अभी भी हल्दी का जो मुमेंटम है बड़े चार्ट के इसाब से अभी भी पॉजिटिव समझ आता है फंदरहजार चौदरहजार नौसव पजास में जहां भी हल्दी मिलती है वहां खरीदारी करनी चाहिए थोड़ा वोलेटाइल होने के कारण स्टॉपलोस ब वैसे सभी काउंटर्स अच्छे बट जो पानी की स्थी है हमारे हां और दन्या को काफी ज्यादा पानी चाहिए कंपेट टुजीरा तो मैं दन्या में बाइसाइड प्रिफर करूंगा बट यह डायरेक्शनल बेट है विस दीचार्मीन की बेट है चले अब कॉटन कॉटन क अब धेर देरे हलकी तेजी सुरू हो गई है कॉटन केक में भी आज खरीदारी है एक परसंट से ज्यादा के ऊपर ट्रेड कर रहा है अठाइस सो के आसपास तरुन जी क्या सला है कॉटन कॉटन केक पर एक्टी डिपेंड करेगा एक्जेक्ली कॉटन का क्रॉप कैसा होता ह दो मैचुरीटी के टैप पर ज्यादा पानी नहीं चाहिए होता है कॉटन को पर इस्तिल सपीशन रेंफॉल नहीं होई है महाराष्टा ड्राइए है गुजरात का जो कॉटन प्रदूसिंग वेल्ट है वो एक्चुली ड्राइए है साइमल्टेनिसली पंजाब इस टर्निं नहीं देखा है लीन सीजन है लॉट बूट डिपेंड अपॉन क्रॉप का क्वालिटी और साइस क्या होता है डेट बूट बी क्लियर बाई इस मन्थ हैंड ओके शुक्रिया तरुन जी आपका बिरेंसर आपका भुपेश जी आपका अमी जी आपका आप लोगों ने वक्त निकाला मुनाफिकी मंडी में इतना ही ब्रेक के बाद जाब लॉटिंग